हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F14 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के storage को आप खाली कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन के storage को खाली करना है तो इसके लिए आपको सबसे पहले सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन कीजिए। मोबाइल फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फोटो वीडियोज़ आपने रख रखी है वो सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो जो आपको परमानेंट डिलीट कर देनी है, ठीक है। ठीक है, और खास करके आपको लॉन्ग वीडियोस आपको डिलीट डिलीट करनी है, ठीक है ना। इससे आपके फ़ोन का storage जो है वो खाली हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, अगर आप किस मोबाइल फ़ोन के किसी भी ऐप को उंगली से आप दबा के रखेंगे, आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का, ठीक है। इस पेज में आपको ये जो कोने में सर्कल के अंदर जो आई बटन आपको दिखाई दे रहा है इसे आपको टैप करना है। आपका ये वाला पेज ओपन होगा ऐप इन्फो का। इसमें आपको नीचे की साइड ये storage का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो क्लियर डेटा का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको इसे पहले क्लियर कैच पर टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर डेटा पे टैप करना है। तो आपका एक पेज आएगा छोटा सा, इसमें आपको डिलीट पे टैप करना है। तो आपका ये डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, जिससे आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों एक काम और करना है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी फालतू के ऐप्स हैं ना, जिन ऐप्स को आप इस्तेमाल नहीं करते हैं उन ऐप्स को आपको अपने फ़ोन से हटा देना है, यानी कि अनइंस्टॉल कर देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए क्योंकि आप कभी भी किसी ऐप को अगर अपने फ़ोन में इंस्टॉल करते हैं तो वो जो ऐप होता है वो आपके फ़ोन का storage कवर करता है। तो इसलिए आप अपने मोबाइल फ़ोन से अगर फालतू के ऐप्स को हटा देंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage जो है वो खाली हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जिनके अंदर आपको ना बैकअप की सेटिंग मिल जाएगी। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलती है उन ऐप्स में से आपको बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको देखिए अपने फ़ोन की गैलरी को ओपन करके बता देता हूँ एक ऐप के बारे में, ठीक है ना। तो देखिए फ़ोन की गैलरी में आपकी जो ना सबसे ऊपर ये प्रोफाइल पिक्चर होती है, यहाँ पर आपको टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एक पेज आएगा, इसमें देखिए बैकअप बैकअप की सेटिंग है। तो यहाँ पे बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को पहले से बंद कर रखा है। तो अगर आपकी बैकअप सेटिंग चालू रहती है तो आपको नीचे की साइड ना ऑफ का बटन होगा, ऑफ पे टैप करके आपको इस बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है। इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिलती है उन सभी ऐप्स में से आपको बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। तो देखिए ये तो हो गया आपके ऐप्स की बैकअप सेटिंग की बात। अब आपको है ना अपने मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग को बंद करना है। इसके लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा अकाउंट एंड बैकअप का, इसे टैप करना है। तो आपका यहाँ पर जो है ना ये बैकअप डेटा, रिस्टोर डेटा, ये सभी डेटा सेटिंग, बैकअप सेटिंग आपको बंद कर देनी है, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको जो है ये बैकअप सेटिंग इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि देखिए बैकअप सेटिंग अगर चालू रहती है तो इससे हमारे फ़ोन का storage जो है जल्दी जल्दी फुल हो जाता है। तो आपको ये बैकअप सेटिंग्स बंद करके रखनी है जिससे आपके मोबाइल फ़ोन का जो storage है वो आपका खाली रहेगा, ठीक है।
अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते कोई भी, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ बिल्कुल नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज ओपन करेंगे ना, इसमें आपको सबसे ऊपर की साइड ये सर्च आइकन का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, ठीक है। तो आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पर टैप करना है। आपका फ़ोन आपको डायरेक्टली रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड में फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा। लेकिन आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी काम का डेटा है, जो आपका ज़रूरी डेटा है, सिर्फ वही आपको किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र करना है या उसका बैकअप लेना है। फालतू का डेटा फ़ोन में ऐसे ही छोड़ देना, रीसेट करने से वो डिलीट हो जाएगा फालतू का डेटा। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस बताया सारे आपको यूज़ करने, तो इससे आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा।